हेलो फ्रेंड्स, DRISHTI में आपका स्वागत है और मैं हूं आनंद। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में मध्य प्रदेश मुख्य परीक्षा के जो प्रश्न हैं उनके उत्तर को देखेंगे, उत्तर की संरचना क्या हो उसकी बात करेंगे और प्रश्नों के संदर्भ में जो उत्तर लिखने वाले हैं हम उसके साथ में अन्य जो आंकड़े हैं, कंसेप्ट है, उसकी बात भी करेंगे ताकि आगामी वर्ष के प्रश्नों के उत्तर को आप और अच्छे से लिख सकें। दोस्तों, मध्य प्रदेश मुख्य परीक्षा में तीन प्रकार के प्रश्न पूछे जाते हैं। एक वैसे प्रश्न जिनके उत्तर आपको पंद्रह से बीस शब्दों में, कुछ ऐसे प्रश्न जिसके उत्तर आपको सौ शब्दों में, और तीसरा वर्ग वो होगा जिसमें आपको तीन सौ शब्दों में अपना उत्तर लिखना है। दोस्तों, आज इस वीडियो में हम दरअसल सौ शब्दों का एक प्रश्न ले रहे हैं और हमारा प्रश्न दो हज़ार उन्नीस के प्रश्न पत्र से है। दोस्तों, यहाँ पर पहले हम जरा प्रश्न देखते हैं, वो ये है कि भारत में गरीबी के मापन हेतु तेंदुलकर समिति की प्राविधि रंगराजन समिति से भिन्न कैसे है। दोस्तों, ये प्रश्न आपको अधिकतम छह अंकों का है और आपको सौ शब्दों में अधिकतम इसका उत्तर लिखना है। दोस्तों, पहले हम एक कंसेप्ट को समझते हैं, उसके बाद इस उत्तर को लिखना हमारे लिए काफी आसान हो जाएगा। दोस्तों, यहाँ पर कंसेप्ट की हम बात करेंगे, किंतु एक बार हम गरीबी के मापन के लिए अपनाई जाने वाली जो विधियां हैं एक बार उन पे बात करते हैं। दोस्तों, आजादी के बाद, हमारी आजादी के बाद योजना आयोग का जो गठन हुआ उन्नीस सौ पचास में, तो योजना आयोग की ये जिम्मेदारी थी कि भारत में निर्धनता का मापन करे ताकि सरकारें अपनी जो योजनाएं हैं उनके आधार पर निर्धारित करें। एक बार पता चलेगा कि इतने लोग निर्धन हैं तो उनको लक्षित करके जो भी सब्सिडी है, जो भी सुविधाएं हैं वो देने के लिए सबसे पहले निर्धनता का मापन करना जरूरी था, जिसके लिए योजना आयोग ने अलग-अलग समितियों का गठन किया और उन्होंने सबने अपने-अपने स्तर पर निर्धनता के मापन के आंकड़े और निर्धनता के मापन की तकनीकों का पर चर्चा की। दोस्तों, यहाँ पर आप देखें उन्नीस सौ इकहत्तर की अगर हम बात करते हैं तो उन्नीस सौ इकहत्तर में एक स्वतंत्र समिति थी, डंडेकर रथ समिति, जो योजना आयोग द्वारा गठित नहीं थी। तो दंडेकर तथा रथ समिति की जो सिफारिशें थी उन्होंने गरीबी की रेखा के मापन के लिए दरअसल कैलोरी की अवधारणा को प्रस्तुत किया कि यदि एक व्यक्ति एक दिन में करीब 2250 कैलोरी का उपभोग करता है, इसका मतलब वो अपनी आवश्यकताओं को पूर्ण कर सकता होगा, इसलिए उसको निर्धन नहीं कहा जाएगा। और 2250 कैलोरी को व्यय करने में जितना राशि लगता होगा उसको गरीबी रेखा के नाम से सूचित किया गया, उसको चिन्हित किया गया। दोस्तों, इसका मतलब ये समझें आप कि होता यह है कि जब भी कभी गरीबी का मापन होता है तो सबसे पहले हम एक बार गरीबी रेखा को भी समझें शॉर्ट में, और गरीबी रेखा के साथ साथ हम गरीबी रेखा की जो टोकरी है उसको भी समझें। दोस्तों, निर्धनता की जो परिभाषा है वो ये है कि जब व्यक्ति अपनी मूलभूत आवश्यकता जो जीवन में उसको चाहिए उसको यदि पूरा करने में असमर्थ है तो उसको हम निर्धन की संज्ञा देते हैं, उसको निर्धन कहा जाता है। मतलब यदि व्यक्ति, हमने एक टोकरी बनाई, मान लीजिए हम कहते हैं कि भोजन, पोषण, स्वास्थ्य, शिक्षा, स्वच्छता, बिजली आदि कुछ ऐसी वस्तुएं हैं, कुछ ऐसी सेवाएं हैं जो उसको चाहिए, और यदि वो इन चीजों को, इन सेवाओं को खरीद नहीं सकता, इन पर व्यय नहीं कर सकता, तो उसको हम कहेंगे वो निर्धन है। दोस्तों, इसे हम कह सकते हैं ना कि ये निर्धनता रेखा टोकरी है, पॉवर्टी लाइन बास्केट है, क्योंकि इस टोकरी में हमने एक उन वस्तुओं को रखा है जो किसी भी व्यक्ति को एक सभ्य, एक सुरक्षित जीवन जीने के लिए अनिवार्य है। हम किसी विलासिता की बात नहीं कर रहे, किसी लग्जरी की बात नहीं कर रहे, हम बात कर रहे हैं किसी मूलभूत आवश्यकताओं की जो किसी मानव को चाहिए, जिससे उसका एक बेसिक जो लाइफस्टाइल है पूरा होता है। दोस्तों, अब आप देखें, किसी एक व्यक्ति या किसी परिवार को एक महीने में भोजन, पोषण, स्वास्थ्य, चिकित्सा, चप्पल, जूते, घर का रेंट, बिजली आदि खरीदने में मान लेते मान लेते हैं कि एक परिवार को दस हजार रुपए कम से कम व्यय करने होंगे, तब जाकर इन चीजों को वो बेसिक स्तर पे पूरा कर पाएगा। दोस्तों, क्या इसे मैं निर्धनता रेखा कह सकता हूं? बिल्कुल कह सकता हूं कि ये मेरी क्या है, निर्धनता रेखा है, जो मैंने एक पांच व्यक्तियों के परिवारों के लिए प्रति माह के आधार पर निकाला है। इसको मैं चाहूं तो एक व्यक्ति के लिए एक दिन के लिए भी निकाल सकता हूं। तो मैं कह सकता हूं कि मान लीजिए कि दो हजार रुपए एक व्यक्ति को उस परिवार में, चूंकि पांच व्यक्ति हम मानते हैं, तो पांच व्यक्तियों का व्यय इतना होना चाहिए, तो एक व्यक्ति का प्रति माह का व्यय दो हजार रुपए होना चाहिए। और इसी को मैं एक दिन का भी निकाल सकता हूं कि करीब साठ से पैंसठ रुपए एक व्यक्ति को एक दिन में यदि वो व्यय कर सकेगा तो उसको हम निर्धन नहीं मानेंगे। तो मैं यहां कह सकता हूं दोस्तों कि मान लीजिए पैंसठ रुपए प्रति व्यक्ति प्रतिदिन एक रेखा है, जो व्यक्ति इससे कम खर्च कर रहा होगा, ये बात निश्चित है कि वो इन चीजों की प्राप्ति पूर्ण रूप से नहीं कर रहा होगा, इसीलिए उसको हम कहेंगे कि वो निर्धन है। दोस्तों पहली बात तो ये कि इस प्रकार से एक निर्धनता रेखा निकाली जाती है जिसको हम पॉवर्टी लाइन कहते हैं। इस पॉवर्टी लाइन के निर्धारण को लेकर अलग-अलग समितियां बनी, सभी ने अपने-अपने स्तरों पर ये सिफारिशें दी हैं, जिसका हमारा प्रश्न का आज उत्तर होने वाला है। दोस्तों लेकिन प्रश्न के उत्तर पर जाने से पहले हम ये बात जाननी होगी कि निर्धनता रेखा और निर्धनता रेखा टोकरी क्या है, जो हमने देख लिया कि ये टोकरी है और इस टोकरी पर होने वाले व्यय, इन वस्तुओं पर होने वाले व्यय एक परिवार के स्तर पर, एक व्यक्ति के स्तर पर, एक महीने में या एक दिन में यदि हम निकालें तो उसको हम गरीबी या निर्धनता रेखा का नाम देते हैं। अब दोस्तों यहां पर जैसा मैंने कहा कि अलग-अलग समयों पर अलग-अलग मांगों के हिसाब से अलग-अलग समितियां बनी, जिसमें से एक है सुरेश तेंदुलकर समिति और एक है सी रंगराजन समिति। हमारा प्रश्न यह है कि दोनों के बीच मुख्य अंतर क्या है। दोस्तों आइए बात करते हैं इनके बीच मुख्य अंतर क्या है। दोस्तों अंतर बहुत स्तरों पे आपको देखने को मिलेगा। उदाहरण के लिए अगर मैं अंतर की बात करूं, तेंदुलकर, मैं अलग बनाता हूं उस पर, तेंदुलकर समिति और रंगराजन समिति, इन दोनों ने अपने अपने स्तरों पर निर्धनता के मापन पर सुझाव दिए हैं। दोस्तों आप देखिए 2005 में निर्धनता के मापन के लिए निर्धनता के पुरानी तकनीकों को एक बार उसका पुनर्वलोकन करने के लिए, उसको रिव्यू करने के लिए योजना आयोग ने तेंदुलकर कमेटी बनाई। दोस्तों जबकि 2012 में इस समिति का गठन प्रधानमंत्री डॉक्टर मनमोहन सिंह द्वारा किया गया था।
तो 2012 में बनी रंगराजन समिति जिसको प्राइम मिनिस्टर ने गठित किया दोस्तों, जबकि तेंदुलकर समिति का गठन योजना आयोग ने किया। हालांकि योजना आयोग के जो पदेन अध्यक्ष होते थे वो भी प्रधानमंत्री ही होते थे, किंतु प्रधानमंत्री ने इस समिति का गठन जो किया उसका एक रीजन था कि इस समितियों की सिफारिशों के आधार पे जो निर्धनता देश में निकाली गई उसको उसकी निंदा हुई कि वो गरीबों का अपमान है, क्योंकि उसने इतनी कम निर्धनता रेखा तय की जिसके बाद देश देश में जो निर्धन की संख्या है वो अपने आप कम हो गई। दोस्तों यहां पर आप देखें तो पहला अगर हम देखें कि दोनों की स्थापना किस वर्ष हुई, गठन किस वर्ष हुआ, तो गठन को लेकर 2005 में तेंदुलकर समिति और 2012 में रंगराजन समिति। दोस्तों तेंदुलकर समिति ने अपने निष्कर्ष में, अपने सिद्धांतों में, अपनी खोज में दरअसल मिक्स्ड रेफरेंस पीरियड, जिसको मिश्रित रेफरेंस पीरियड कहते हैं, लेकिन इसको हिंदी इंग्लिश दोनों में एमआरपी का इस्तेमाल हम करते हैं, मिक्स्ड रेफरेंस पीरियड तकनीक का इस्तेमाल किया, जबकि रंगराजन समिति ने मॉडिफाइड एमआरपी मतलब मॉडिफाइड मिक्स्ड रेफरेंस पीरियड का इस्तेमाल किया। दोस्तों इसका जरा मतलब समझते हैं, मतलब क्या होता है। दोस्तों होता यह है कि घर घर जाकर सर्वेक्षण होते हैं, लोगों से पूछते हैं कि आपने क्या कितना व्यय किया पिछले एक महीने में, एक साल में, तो उनके व्ययों के आधार पर पता चलता है कि कितने लोग निर्धन हैं। मान लेते हैं कि देश में किसी समिति ने कहा कि एक व्यक्ति के जो व्यय है उसका पता लगाइए, तो पता लगाने के कुछ सिद्धांत होते, जैसे आप देखिए जो एमआरपी है, मिक्स्ड रेफरेंस पीरियड, इसमें होता क्या है दोस्तों, दो प्रकार की चीजें आमतौर पे इसमें ली जाती हैं। एक होती है वैसी वस्तुएं जिनका आप बार बार इस्तेमाल करते हैं, दूसरी वैसी वस्तुएं जिनका इस्तेमाल आप बार बार तो नहीं करते, उसका इस्तेमाल आप मान लीजिए छह महीने में, एक साल में एक बार करते हैं। जैसे आप देखिए दोस्तों, हम कह सकते हैं कि लो फ्रीक्वेंसी वैसी वस्तुएं जिनकी फ्रीक्वेंसी क्या है, जिनकी आवृत्ति क्या है, कम है। जैसे दोस्तों कपड़ा, फुटवेयर, संस्थागत स्वास्थ्य व्यय।
इसके अलावा अगर आप देखें तो शिक्षा के लिए जो हम फीस भरते हैं, जो खर्च करते हैं, दोस्तों आप देखें कपड़ा है, फुटवियर है, संस्थागत स्वास्थ्य व्यय है, शिक्षा है, या कोई ऐसा ड्यूरेबल वस्तु है, टीवी है, फ्रिज है, मोबाइल फोन आदि है, इन चीजों का व्यय हम रोज या हर महीने नहीं करते हैं। ये कभी-कभी छह महीने में, आमतौर पर कभी-कभी हम कपड़ा बदलते हैं, चप्पल एक साल के बाद लेते हैं। इस प्रकार से छोटी मोटी बीमारियां होती हैं, सर्दी जुकाम, लेकिन संस्थागत का मतलब है अस्पताल जाकर जो हम अपने किसी परिजन को भर्ती करते हैं, जो वहां व्यय होता है वो कभी कभार होता है, वो बार बार नहीं होता। इसलिए इन वस्तुओं पर जो खर्च किया गया है लोगों के द्वारा, तो तीन सौ पैंसठ दिनों पिछले एक साल में कितना खर्च किया गया है उसको लिया जाता है। और हाई फ्रीक्वेंसी आइटम्स का मतलब होता है कि जिनका इस्तेमाल हम रोज, जिन पे हम वह रोज कर, जैसे मान लीजिए भोजन है, पोषण है, बिजली है, तो इसमें पिछले तीस दिनों में कितना व्यय किया गया है या कितना व्यय किया जाता है, इस आधार पर प्रति व्यक्तिगत व्यय को ज्ञात किया जाता है दोस्तों। तो यहां पर क्या किया गया, तेंदुलकर समिति द्वारा, तेंदुलकर समिति के द्वारा जो एमआरपी तकनीक का इस्तेमाल किया गया, उसमें यह देखा गया कि प्रति व्यक्ति, प्रति व्यक्ति जो व्यय है उस व्यय को कुछ वस्तु में बांटें। जैसे कुछ वस्तुएं का व्यय हम लेंगे जो आपने पिछले एक साल में किया, और कुछ व्यय ऐसे लेंगे जिसका व्यय आपने पिछले तीस दिनों में किया। उसके आधार पर हम एक प्रति व्यक्ति पता करेंगे कितने लोगों का व्यय कितना है। तो मान लीजिए समिति ने अपने स्तर पे कहा, समिति ने कहा कि मेरे हिसाब से सत्ताईस रुपए प्रति व्यक्ति प्रतिदिन ग्रामीण क्षेत्रों में कोई व्यक्ति खर्च करेगा तो वो निर्धन नहीं है। अब लोगों से जब पूछा गया तो जिनका भी व्यय इस आधार पर छब्बीस रुपए पच्चीस रुपए होगा उसको निर्धन कहा जाएगा। तो दोस्तों यहां पर क्या है आप देखें, समिति ने एमआरपी लिया, तकनीक ली। समिति ने इसमें कहा कि जो लोगों का व्यय है उस व्यय को बांटेंगे लो फ्रीक्वेंसी हाई फ्रीक्वेंसी में, मतलब वैसी वस्तुएं जो बार बार इस्तेमाल करते हैं या वैसी वस्तुएं जिनका इस्तेमाल कभी कभार साल में होता है। उस आधार पर उन्होंने एक सीमा दी। जो भी व्यक्ति उस सीमा से कम व्यय करेगा यह निश्चित माना जाएगा कि उसका क्या वो निर्धनता में जीवन जी रहा है। और यहां पर दोस्तों क्या है, प्रति व्यक्ति व्यय के आधार पर उसकी निर्धनता मापन किया जा, जाता था। तो, तो यहां पर जो चौथा अंतर है वो ये है कि इनके तेंदुलकर समिति की सिफारिश पर पाया गया कि ग्रामीण स्तर पर प्रति व्यक्ति प्रतिदिन यदि कोई व्यक्ति सत्ताईस रुपए पर डे पर पर्सन व्यय करता है और शहरी स्तर पर उसका व्यय बत्तीस रुपए होता है पर डे पर पर्सन, तो इसे दरअसल गरीबी रेखा को बताया गया। इसके आधार पर दोस्तों वर्ष 2011-12 के लिए भारत में 21.9% लोग निर्धन पाए गए या इतने प्रतिशत लोग निर्धनता रेखा के नीचे पाए गए। तो यहां पे आप देखें तेंदुलकर समिति की सिफारिशों को अगर हम देखें तो 2005 में समिति बनी, 2009 में इन्होंने अपनी रिपोर्ट को सबमिट किया। इन्होंने अपनी तकनीक में दरअसल प्रति व्यक्ति व्यय को आधार लिया और प्रति व्यक्ति व्यय को निकालने के लिए इन्होंने मिक्स्ड रेफरेंस पीरियड का इस्तेमाल किया, जिसमें व्यक्तियों का व्यय 365 दिनों में पिछले और पिछले 30 दिनों में प्राप्त किया गया, जिसके आधार पर इस रेखा से तुलना करके उनको निर्धन बताया गया। उदाहरण के लिए कि मान लीजिए समिति ने अपने शोध में पाया कि इस आधार पर व्यक्तियों को कम से कम इतना खर्च अगर वो करेगा तो वो अपनी मूलभूत आवश्यकताओं को पूरा कर रहा होगा। लेकिन जब सर्वेक्षण हुआ तो पता लगा कुछ लोगों का व्यय छब्बीस रुपए है, किसी का तीस रुपए है, तो वो किस स्थान पर है, शहरी है, ग्रामीण है, उस आधार पर यह तय हुआ कि देश में करीब 21.9% लोग गरीब हैं। जिसमें दोस्तों आप देखें कि जो शहरी गरीबी है, शहरी गरीबी का प्रतिशत आया करीब 13.7% और ग्रामीण गरीबी का दोस्तों जो उत्तर आया वो आया 25.3%। मतलब पूरे देश में उस समय 11-12 में ग्रामीण क्षेत्रों में करीब 25.3% लोग निर्धन थे और शहरी क्षेत्र में 13.7% निर्धन थे। तो देश में टोटल कितनी निर्धनता आई? 21.9%। दोस्तों इस आंकड़े की बहुत निंदा हुई, इस आंकड़े की बहुत निंदा हुई क्योंकि जब इन्होंने 11-12 के लिए आंकड़ों को प्रकाशित किया।
तो ये पता लगा कि देश में तो काफी निर्धन कम कर दिया आपने, निर्धनता कम करने के बजाय हमने निर्धन को ही कम कर दिया। इसीलिए 2012 में रंगराजन समिति का गठन किया गया। दोस्तों इन्होंने इस्तेमाल किया मॉडिफाइड एमआरपी, मतलब तेंदुलकर समिति के तकनीकों को मॉडिफाई किया। कैसे किया? इन्होंने दरअसल कहा 7 दिन, 30 दिन और 365 दिन वस्तुओं का जो व्यय है या वस्तुओं पर जो व्यय है उसको हम 3 आधारों पर लेंगे। 7 दिन जैसे भोजन पोषण है वो तो हम रोज ही खर्च करते हैं, तो भोजन पोषण पर 7 दिन, कुछ वस्तुओं पर 30 दिन और बाकी वस्तुओं पर 365 दिन के अलग-अलग व्यय के आंकड़े कलेक्ट किए जाएंगे। और यहां पर प्रति व्यक्ति व्यय के बराबर प्रति परिवार व्यय, एक परिवार में 5 सदस्य को आधार माना गया और 5 सदस्यों के आधार पर प्रति परिवार व्यय को ज्ञात किया जाने लगा। दोस्तों यहां पर आप देखिए परिवर्तन क्या है। एक तो 2005 में गठित, 2012 में गठित एमआरपी तकनीक, इसका तकनीक क्या था? मॉडिफाइड एमआरपी। यहां पर गरीबी रेखा प्रति व्यक्ति के आधार पर, व्यय के आधार पर, यहां पर प्रति परिवार व्यय के आधार पर गरीबी रेखा का आकलन किया गया। और दोस्तों जब अगर मैं इसी में कंपेयर करना चाहूं, मान लीजिए इन्होंने तो परिवार के आधार पर निर्धनता दी कि एक परिवार यदि शहरी क्षेत्र में या ग्रामीण क्षेत्र में 5000 रुपए प्रति माह व्यय करेगा तो उसको निर्धन नहीं कहेंगे। यदि आप उस परिवार के व्यय को बांट देंगे, तोड़ देंगे व्यक्ति में, तो मिलेगा कि इनके हिसाब से ग्रामीण स्तर में या ग्रामीण क्षेत्रों में 33 रुपए प्रति व्यक्ति प्रतिदिन इन्होंने निकाला प्रति परिवार। हम अपने कंपैरिजन के लिए उसको प्रतिदिन या प्रति व्यक्ति में तोड़ रहे हैं, उसको और ब्रेकअप कर रहे हैं ताकि हम कंपेयर कर सकें। और शहरी क्षेत्रों में इन्होंने दिया 47 रुपए प्रति व्यक्ति प्रतिदिन। दोस्तों आप देख सकते हैं कि इस समिति की सिफारिशों के बाद आंकड़े बदल गए। ग्रामीण क्षेत्रों के लिए गरीबी रेखा 33 का मतलब ये हुआ कि जिसका व्यय अब 33 से कम होगा उसको निर्धन माना जाएगा। इसका मतलब निर्धनता की संख्या बढ़ने वाली है। और दोस्तों इनके सिफारिश के आधार पर देश में 2011-12 में 29.5% निर्धनता पाई गई।
तो इनके सिफारिशों के आधार पर देश में उनतीस दशमलव पांच प्रतिशत पाई गई, जिसमें आप देखें जो शहरी निर्धनता है दोस्तों, जो अर्बन पॉवर्टी है, उसका जो आंकड़ा आया वो करीब तीस दशमलव नौ आया और ग्रामीण गरीबी का जो आंकड़ा करीब छब्बीस दशमलव तीन प्रतिशत आया। तो एवरेज ही आ गया उनतीस दशमलव पांच प्रतिशत। दोस्तों ये है इनके बीच का मुख्य अंतर। अंतर कैसे आएगा? गठन की तारीख में, तकनीक में, प्रति व्यक्ति और प्रति परिवार में, गरीबी रेखा में और गरीबी रेखा के बाद जो गरीबी आई है उसका अंतर भी दोस्तों बहुत भिन्न आया। दोस्तों ये हमारे उत्तर की मुख्य बॉडी है, लेकिन अब यहां हम बात करेंगे जरा कि इस उत्तर को लिखे, इसमें क्या लिखा जाए। दोस्तों हमने कंसेप्ट कंटेंट तो कर लिया, अब जरा बात करते हैं हमारा उत्तर दोस्तों क्या हो। दोस्तों अब देखिए क्वेश्चन वैसे बहुत स्पष्ट है कि भारत में गरीबी के मापन हेतु तेंदुलकर समिति और रंगराजन समिति की भिन्नता को आपको बताना है। दोस्तों अब ये इस प्रकार के उत्तरों में हम क्या करते हैं, पहले शब्दों का विभाजन करते हैं। विभाजन ऐसे करेंगे कि 100 शब्दों का हमें उत्तर लिखना है तो पहले हम एक परिचय लिखते हैं, एक इंट्रोडक्शन लिखते हैं जिसको हम बोलते हैं इंट्रोडक्शन, जिससे हमारा उत्तर शुरू होता है। उसके बाद हमारा जो मुख्य बॉडी है, जो हमारा मुख्य आंसर है वो आएगा। और दोस्तों अंत में हम किसी एक सुझाव से इस पूरे उत्तर की समाप्ति करते हैं जिसको हम निष्कर्ष कहते हैं। सबसे पहला काम दोस्तों हमें यह करना है कि हम अपने उत्तर का एक जो डिजाइन है उसको बनाएं, संरचना को बनाएं। संरचना यह है कि पहले हम परिचय लिखते हैं दोस्तों, करीब 10 से 15 शब्दों का हम एक परिचय लिखते हैं। हम किस चीज पे उत्तर लिखने वाले हैं उसका एक पृष्ठभूमि हम यहां बनाते हैं। उसके बाद आप देखिए यहां पर जो हमारा क्वेश्चन है वो ये है कि कैसे भिन्न है। दोस्तों ये है जो हमारा उत्तर हमने लिखा है, ये एज it is हमारी बॉडी है। तो ये हमारा उत्तर क्या है यहां पे आ जाएगा। यहां पर आप बताएंगे कि तेंदुलकर समिति और रंगराजन समिति के बीच अंतर क्या है। दोस्तों ये मुख्य रूप से 70 से 80 शब्द का हमारा मुख्य आंसर है। और अंत में एक निष्कर्ष की बात करेंगे जिसमें हम गरीबी उन्मूलन के लिए किए गए प्रयासों की बात कर सकते हैं, या फिर हम कह सकते हैं कि भारत सरकार ने जब देखा इस समिति की सिफारिश को, तो इस समिति की सिफारिश के कारण आप देखिए देश में गरीबों की संख्या बढ़ गई।
गरीबों की संख्या बढ़ जाने से सरकार की सब्सिडी पर होने वाला जो व्यय है वो बढ़ेगा। तो इस समिति की सिफारिश को सरकार ने दरअसल रिजेक्ट कर दिया, मानने से मना कर दिया। तो हमारे पास दोस्तों अगर हम देखें तो सबसे क्रेडिबल, सबसे विश्वसनीय समिति की सिफारिश किसकी आती है? तेंदुलकर समिति की सिफारिश, जहां पर देश में 2011-12 में इतने लोग निर्धन पाए गए हैं, इतने लोग निर्धनता रेखा के नीचे पाए गए। जब भी बात कभी भी आती है दोस्तों, इसीलिए आप यहां जब उत्तर लिखेंगे तो निष्कर्ष में लिख सकते हैं कि हुआ कि आप कह सकते हैं कि रंगराजन समिति की सिफारिशों को सरकार ने खारिज कर दिया और ये वर्तमान की आवश्यकता है कि सरकार एक नई समिति बनाए और नई तकनीकों या नए आधारों पर निर्धनता का मापन करे, क्योंकि उस चीज को भी आज 10 वर्ष हो गए हैं। रंगराजन समिति बनी 2012 में, आज 2022 है, तो 10 वर्ष पूर्व हमारे पास समिति थी, किंतु आज हमें एक समिति की शायद आवश्यकता है जो वर्तमान परिदृश्य में ये देखे कि निर्धनता का मापन किस आधार पर किया जाए। दोस्तों यहाँ पे आप जब परिचय की, की बात करते हैं, आप लिख सकते हैं कि योजना आयोग ने तेंदुलकर समिति का गठन किया और उसकी सिफारिशों के ऊपर आने वाली आलोचना के बाद प्रधानमंत्री ने 2012 में रंगराजन समिति का गठन किया। दोस्तों ये हमारा एक परिचय हो सकता है ना, अल्टीमेटली हमें कंपेयर दोनों के बीच करना है, हमें कंपेयर करना है तेंदुलकर और रंगराजन के बीच में। तो अपने उत्तर के परिचय में हम लिख सकते हैं कि दोनों की स्थिति, दोनों का गठन किस आधार पर हुआ। आप बताएंगे कि भारत में निर्धनता के मापन के लिए सन 2005 में योजना आयोग ने तेंदुलकर समिति बनाई, जिसकी सिफारिशों की आलोचना के बाद 2012 में प्रधानमंत्री द्वारा रंगराजन समिति गठन किया गया। दोस्तों ये हमारा सबसे सटीक परिचय होगा जिससे आपका उत्तर शुरू हो जाएगा। फिर आप बताएंगे इन दोनों की विधियों में निम्न अंतर देखे जा सकते हैं, जिसके लिए आप टेबल के माध्यम से भी या फिर आप अलग-अलग वाक्य के माध्यम से भी इनके अंतर को बता सकते हैं कि इसका गठन अब हुआ, इसका इस वर्ष हुआ, इसकी तकनीक है एमआरपी, इसकी तकनीक है मॉडिफाइड एमआरपी, इसने प्रति व्यक्ति व्यय को लिया, इसने प्रति व्यक्ति परिवार व्यय को लिया, इसने गरीबी रेखा ये दी है शहरी क्षेत्रों के लिए और ग्रामीण क्षेत्रों के लिए, और उस आधार पर देश में ये निर्धनता आई गई, पाई गई, और इनकी समिति की सिफारिश पर देश में दोस्तों ये निर्धनता पाया गया। तो ये इनके बीच अंतर है, जिसके बाद दोस्तों हमारा उत्तर जब आगे बढ़ेगा तो आप बताएंगे, आप ये बताएंगे कि अब क्या किया जाना चाहिए। तो दोस्तों इसमें जो होगा वो होगा कि हमें अब एक नई समिति की आवश्यकता हो सकती है, या फिर आप कह सकते हैं।
कि रंगराजन समिति की सिफारिशों को सरकार ने खारिज किया और आज 10 वर्ष बीत चुके हैं, हमें एक नई समिति गठित करनी चाहिए ताकि वर्तमान में जो निर्धनता है, जो उसके आधार हैं, उसका हम बेहतर मापन करके अपनी जो योजनाएं हैं उसको लक्षित कर सकें। दोस्तों इस प्रकार से हमारा ये उत्तर बनेगा जिसको आपको विस्तार से लिखना है। दोस्तों यहाँ पर हमने उत्तर की बात भी कर ली, निर्धनता के मापन में कुछ तकनीकों की बात भी कर ली। हालांकि दोस्तों आप देखें यहाँ पर निर्धनता के मापन के लिए हम अन्य प्रश्नों में देखेंगे कि कैसे उन्नीस सौ बासठ में योजना आयोग ने समिति बनाई, उसके बाद रथ समिति आई, उसके बाद अलग समिति आई जिन्होंने भी कैलोरी की बात की, तो अलग समिति वाई के अलग समिति ने भी कैलोरी के आधार पर निर्धनता के मापन की पेशकश की। तो उस कैलोरी तकनीकों को संशोधित करके तेंदुलकर समिति ने प्रति व्यक्ति व्यय के आधार पर निर्धनता के मापन की एक सिफारिश दी, जिसके लिए उन्होंने एमआरपी तकनीक का इस्तेमाल का एक तकनीक दिया, जिसको बाद में 2012 में रंगराजन समिति ने और संशोधित करते हुए एमएमआरपी कर दिया। और ये दोस्तों एक इतिहास रहा है देश में निर्धनता के मापन का। 93 में लकड़ावाला समिति की भी गठन गठन किया गया था। तो ये कुछ ऐसे उदाहरण हैं जो हम अगले प्रश्नों में करेंगे। दोस्तों इस प्रश्न के उत्तर को हमने कर लिया है और दोस्तों हमने पिछले वीडियोस में काफ़ी और प्रश्न किए हैं जिसमें छोटे उत्तर भी हैं और लघु के साथ साथ बड़े उत्तर भी हैं, उनको आप देखें। दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए प्रश्न के साथ में, तब तक आप DRISHTI देखते रहें। धन्यवाद।